तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। मैं नेवी एमआर की तैयारी 2021 बैच की शुरू कराने जा रहा हूँ। तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि मुझे कहाँ से तैयारी शुरू करानी है। तो जैसे मैंने आज के थंबनेल में आपने देखा होगा, थंबनेल में देखा होगा कि जो साइंस के प्रश्न है उन्हीं से मैं शुरुआत कर रहा हूँ। तो ये आपका पहली सीरीज है, इसमें मैंने जितने भी प्रश्न रखे हैं आप देख लीजिएगा और वीडियो को यार लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट करके बताना आपके कितने नंबर आए हैं। तो आपकी तैयारी जैसी भी चल रही हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना मुझे कहाँ से आप कहाँ से आपको शुरू करना है तैयारी कराना। तो चलिए आज का पहला प्रश्न है, मानव कंकाल का मुख्य घटक है कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा या इनमें से कोई नहीं। जैसा कि आपको बताया नेवी एमआर में साइंस से रिलेटेड तीन से चार प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए मैं साइंस से शुरू कर रहा हूँ। तो मानव कंकाल का मुख्य घटक है ऑप्शन ए हो जाएगा कैल्शियम। सबसे मुख्य घटक मानव कंकाल का है कैल्शियम। अगला है, हृदय का आवरण कहलाता है तनुपुट, तंतुपुट, तंतुपट, हृदय आवरण, हृदय या इनमें से कोई नहीं। जो मानव कंकाल का मुख्य घटक है वो क्या कहलाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हृदय आवरण, करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। चलिए अगले प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। अगला है, शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी है जांघ की, भुजा की, जबड़े की या गर्दन की। तो शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कहाँ की होती है? जांघ की, भुजा की, जबड़े की या गर्दन की। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सब शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी जांघ की होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हमारे शरीर में भोजन के पचाने और अवशोषित करने वाला मुख्य अंग है। जो हमारा शरीर है उसमें भोजन को पचाने और अवशोषित करने वाला मुख्य अंग है बड़ी आंत, अग्नाशय, यकृत या छोटी आंत। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, छोटी आंत हमारे शरीर में भोजन को पचाने के लिए मुख्य अंग है। अगला है, यकृत से स्रावित पित्त भंडारित होता है। जो हमें पता है यकृत से स्रावित होता है जो पित्त, वो कहाँ पर इकट्ठा होता है? पित्ताशय में, ग्रहणी में, स्वयं यकृत में या प्लीहा में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पित्ताशय में। यकृत से स्रावित पित्त पित्ताशय, तो इस प्रकार आपको रिलेट कर लेना है, पित्त पित्ताशय में भंडारित होता है। अगला है, ऊतक उन कोशिकाओं का समूह है जो समान होती हैं, उत्पत्ति और संरचना में, उत्पत्ति संरचना और कार्य में, उत्पत्ति और कार्य में या संरचना और कार्य में। तो ऊतक उन कोशिकाओं का समूह है जो समान होती हैं। तो इनमें से तो किसमें समान होती हैं? जो कोशिकाएं होती हैं वो किसमें समान होती हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्पत्ति और संरचना और कार्य, ये तीनों में ऊतक और कोशिकाएं समान होती हैं। अगले हैं, हीमोग्लोबिन पाया जाता है। तो जो हीमोग्लोबिन है वो रक्त में, पित्तरस में, पसीने में या फिर हमारी जो मुंह की लार होती है उसमें पाया जाता है। तो हीमोग्लोबिन किसमें पाया जाता है? तो correct answer option A, haemoglobin पता होगा रक्त में पाया जाता है। हमारे रक्त का जो रंग लाल होता है वो किसके कारण होता है, ये भी आपका प्रश्न बनता है। तो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। अगला है, रक्त परिसंचरण का मुख्य कार्य है शरीर को चिकनाई प्रदान करना, ऊर्जा प्रदान करना, प्रत्येक कोशिका को ऑक्सीजन पहुंचाना या शरीर का ताप नियंत्रित करना। तो रक्त परिसंचरण का मुख्य कार्य शरीर में क्या होता है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, प्रत्येक कोशिका को ऑक्सीजन पहुंचाना ही रक्त परिसंचरण ब्लड सर्कुलेशन कहलाता है। अगला है, इंसुलिन स्रावित होता है अग्नाशय से, यकृत से, पीयूष से या थायराइड से। तो ये ग्रंथि होती है हमारी अग्नाशय, यकृत, पीयूष और थायराइड। तो जो इंसुलिन स्रावित होता है वो किस ग्रंथियों से होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो इंसुलिन स्रावित होता है वो होता है अग्नाशय से। अगला प्रश्न है, ये बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इनको आप देख लीजिएगा कि दूध, मक्खन और घी प्रदान करते हैं विटामिन ई तथा विटामिन के, विटामिन ए तथा विटामिन डी, विटामिन सी तथा विटामिन ई या फिर विटामिन बी तथा विटामिन सी। तो दूध और मक्खन और घी प्रदान कौन करते हैं, कौन सा विटामिन हमें दूध, मक्खन और घी प्रदान करता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए तथा डी हमें दूध प्रदान करते हैं। अगला प्रश्न, तो यार वीडियो यार शेयर जरूर कर देना आपके जो दोस्त लोग या फ्रेंड सर्कल, व्हाट्सअप ग्रुप या फेसबुक ग्रुप जिसमें भी आप तैयारी कर रहे हो तो वहाँ पर शेयर जरूर कर देना, जिससे वो भी अपनी तैयारी को देख लें। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सभी एंजाइम बने होते हैं कार्बोहाइड्रेट से, वसा से, प्रोटीन से या खनिजों से। तो सभी एंजाइम किससे मिलकर बने होते हैं? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सभी एंजाइम प्रोटीन से मिलकर बने होते हैं। अगला है, युवा मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? नब्बे बार, सौ बार, बयासी बार या बहत्तर बार। तो जो युवा मनुष्य होता है उसका हृदय एक बार में बहत्तर बार स्पंद यानी हार्ट बीट करता है। जो युवा मनुष्य का दिल होता है वो बहत्तर बार एक मिनट में धड़कता है, ये सभी को पता होगा। अगला है, तो एम आर के साइंस के प्रश्न है। शरीर में श्वेत रक्त कोशिकाओं का मुख्य कार्य है शरीर को रोगों से बचाना, ऑक्सीजन ले जाना, भोजन ले जाना या थक्का बनने में सहायता करना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, शरीर में श्वेत रक्त कोशिकाओं का मुख्य कार्य है शरीर को रोगों से बचाना। श्वेत रक्त कोशिकाओं का मुख्य कार्य होता है जो हमारे शरीर में रोग होते हैं उन शरीर को रोगों से बचाना। अगर आप अगर current affair, daily current affair चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स कर देना, मैं सुबह आपके जो भी डिफेंस से रिलेटेड करंट अफेयर्स होंगी उन्हीं का मैं वीडियो बना बना के आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो इसकी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। अगला है, फेफड़े ढके होते हैं हृदय आवरण, फुफ्फुस आवरण, हड्डियों से या पर्युपास्थि से। तो फेफड़े जो ढके होते हैं वो किससे ढके होते हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो फेफड़े, हाँ ऑप्शन बी ये करेक्ट है, जो फेफड़े होते हैं वो फुफ्फुस आवरण से ढके होते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, आप लाइक नहीं लाइक नहीं करते हैं, वीडियो बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगला है, चिकित्सक नब्ज देखकर ज्ञात करता है तापमान, हृदय की धड़कन, श्वसन या रक्त। जो चिकित्सक यानी जो डॉक्टर होते हैं वो हमारी जो नब्ज देखते हैं जब हम बीमार पड़ते हैं तो वो क्या ज्ञात करना चाहते हैं नब्ज देख करके, हमारा तापमान, हृदय की धड़कन, श्वसन या रक्त। तो इससे हमें पता चलता है कि जो हृदय की धड़कन होती है नब्ज देखकर हमें पता, सॉरी डॉक्टर को पता चल जाती है कि जो धड़कन है वो तेज़ हो रही है या कम। उसी प्रकार से अंदाज़ा लग जाता है कि इसे बुखार है या फिर नहीं है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हृदय की धड़कन। अगला है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है यकृत, अग्नाशय, जठर या थायराइड। तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि होती है वो होती है जठर ग्रंथि। तो option C is the correct answer. तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक जरूर करते जाना। अगला है, जठर रस में कौन सा एंजाइम होता है? पेप्सिन तथा रेनिन, प्रोरेनिन, प्रोएप्सिन तथा लाइएज, एमाइलेज तथा पेप्सिन या इंसुलिन तथा पेप्सिन। तो जठर रस में कौन सा एंजाइम होता है? तो इसका जो जठर रस में एंजाइम होता है वो कौन सा होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पेप्सिन तथा रेनिन। जो दो नामक एंजाइम होते हैं पेप्सिन रेनिन, वो जठर रस में पाए जाते हैं। अगला है, मानव शरीर के निम्नलिखित अंगों से रक्त शुद्धिकरण के लिए उत्तरदायी है, उत्तरदायी है। मानव शरीर के अंगों में रक्त शुद्धिकरण करने के लिए कौन-कौन उत्तरदायी होते हैं? हृदय, वृक्क, फेफड़े या फिर यकृत। तो मानव शरीर के रक्त को शुद्ध करने के लिए उत्तरदायी रेस्पॉन्सिबल कौन होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो हमारे फेफड़े होते हैं वो मानव शरीर के लिए उत्तरदायी होते हैं। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी फेफड़े इज द करेक्ट आंसर. चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। शरीर के अंगों से हृदय तक रक्त लाने वाली वाहिनियां कहलाती हैं शिराएं, फुफ्फुस शिराएं, धमनियां या फुफ्फुस धमनियां। तो शरीर के अंगों से हृदय तक, तो आपको पता है दो शिराएं होती हैं, हृदय से अंगों तक और अंगों से हृदय तक लाने वाली रक्त वाहिनियां क्या कहलाती है? इसमें अंगों से हृदय तक पूछा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो हृदय से शरीर के अंगों से हृदय तक लाती हैं वो होती हैं शिराएं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इन्हीं से आपका एक दो नंबर का प्रश्न जरूर आएगा। गलत जोड़ा छांटे, आमाशय, पाचन, यकृत, पित्तश्रवण, अग्नाशय, इंसुलिन या वृक्क हार्मोन। तो गलत जोड़ा छांटे, इनमें गलत मेल है वो आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, वृक्क हार्मोन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट क्या है, मतलब इसमें प्रश्न के हिसाब से ये गलत जोड़ा दिखा रहा है। तो आज की वीडियो कैसी लगी यार, वीडियो को कर देना लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता देना आपके मुझे कहाँ से तैयारी शुरू करानी है और आपके जो विज्ञान है उसमें उसमें कितने नंबर आए हैं, जिससे मैं आपको उसी प्रकार से आपके प्रश्नों को लेवल को इंक्रीज करता जाऊँ। यार चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर जरूर कर देना अपने। और हाँ, मैं एक बात और बता दूं, जो मेरा टेलीग्राम ग्रुप है आप उसमें पीडीएफ मिलती है, अगर आप इसको इसकी पीडीएफ लेनी है तो मेरे चैनल मेरा चैनल है टेलीग्राम पर, वहाँ पर आपको सर्च करना है एग्जाम गुरु, या फिर इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप इनकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते हैं अगली वीडियो में मिलते हैं, चलिए धन्यवाद।